हेलो स्टूडेंस कैसे हो आप सभी आज मैं आपके यूटूब चैनल इजी बाइटीच पर लेके आई हूँ उत्तपर्देश पब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ से एग्रिकल्चर सर्विस एक्जामिनेशन की मेंस एक्जाम की डिटेल्स यहाँ पे जो हमारा प्री का रिजल् है उसके अप्लिकेशन फोर्म हमारे 28 अक्टूबर से शुरू हुए है और इसके जो लास्टेट अपलाई करने की वो है 11 नवंबर 11 नवंबर तक हम इसके लिए अपलाई कर सकते हैं और जो रिसिप्ट है हार्ड कोपे की वो लास्टेट क्या है हमारी मतलब वहां पे सब्म पोस्ट है वो है 268 पोस्ट अब हम देखते हैं पोस्ट नेम तो जो डिस्टिक होर्टिकल्चर ओफिसर है उसके लिए हमारे पास क्या होनी चाहिए बैचलर डिग्री होनी चाहिए साइन्स में विद एगरिकल्चर और होर्टिकल्चर किसी भी रिकगनाईज फिर है हमारी प्रींसिपल ग डॉर्मनिट फूर साइंस ट्रेकने ईंटर होना चाहिए तो हम यहां पर क्या कर सकते हैं और हमारे पास मास्टर डिग्री है फो टेग्नलूज्चर फूड प्रडग्री कर सकते हैं लेकिन अब तो हमारा मेंस का एक्जाम है तो वहीं केंडिडेट अपलाई कर सकते हैं जिन्होंने pre-clear किया है बस ये मैं आपकी knowledge के लिए बता रही हूँ कि हमारे पास कौन सी डिगरी होनी चाहिए थे उसके बाद है हमारा senior technical assistant, senior technical assistant, botany branch, ये agronomy branch, ये plant protection, ये chemistry branch और ये development branch यहाँ पर हमारे पास master's degree होनी चाहिए किसे भी recognized university से तो हम यहाँ पर क्या कर सकते थे अपलाई कर सकते थे लेकिन हमारा main है हमारा main exam जो की हमारे form 28 October से शुरू हुए है और इसके हमारी जो last date है वो है 11 November वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe जरूर करना थैंक